बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, सल्लल्लाहु अला हबीबिही सय्यिदना मुहम्मदिन व आलिहि वसहबिही वसल्लम। आज का हमारा topic types of sprinkler irrigations को एक्सप्लोर करना है और स्प्रिंकलर्स के ऊपर हम एक डेडिकेटेड वीडियो ऑलरेडी बना चुके हैं जिसमें हमने इनके एडवांटेजेस और यूजेजेस को कवर किया था। उसका लिंक आपको I card और नीचे डिस्क्रिप्शन में इंशाल्लाह मिल जाएगा। अब हम बात करते हैं पॉपअप स्प्रे हेड्स की, जो कि पॉपअप स्प्रिंकलर्स की ही एक टाइप है। इनको स्प्रे हेड्स इसलिए कहा जाता है क्योंकि जब ये राइज होके वाटर डिलीवर करते हैं तो आपको एक कंटिन्यूस स्प्रे स्ट्रीम मिलती है जिसमें वाटर स्प्रे होता है। ये रोटेट नहीं करते, इस वजह से इनको स्प्रे हेड्स कहा जाता है। आ, इनका इस्तेमाल अमूमन छोटे lawns में, जो आपके स्पेसिफिकली home lawns हैं, उनमें ज़्यादा होता है। और इंडस्ट्री में एक इस्तिलाह इस्तेमाल होती है कि अगर आपके लॉन की विथ या लेंथ दोनों में से कोई एक चीज़ भी थर्टी फीट से कम है तो स्प्रे हेड्स का इस्तेमाल जनरली हम करते हैं। अब स्प्रे हेड्स के अंदर मज़ीद काफ़ी सारी टाइप्स हैं on the basis of nozzles. मैं आपको ज़्यादा कंफ्यूज नहीं करूंगा, टेक्निकल डिटेल्स में नहीं लेके जाऊंगा और सिर्फ दो नोज़ल्स को कवर करूंगा। एक हमारे पास जो वाइडली इस्तेमाल होती है वो वी ए एन नोज़ल है, that is variable arc nozzle. इसका आर्क आप zero to three sixty degree तक एडजस्ट कर सकते हैं। कॉर्नर्स में अमूमन 90 डिग्री में ये प्लेस की जाती है, साइड्स के ऊपर 180 डिग्री में और सेंटर में ये 360 डिग्री के आर्क के ऊपर इनको सेट करके प्लेस किया जाता है। ये पूरा system अंडरग्राउंड होता है और as the name suggest popup sprinklers, तो जैसे ही आप पंप ऑन करते हैं तो इसमें से एक राइजर पॉपअप होता है और स्प्रे करता है। आ, दूसरी टाइप जो है नोज़ल की, वो साइड स्ट्रिप्स के लिए अमूमन यूज़ होती है कि अगर आपके grass का पैच सिक्स फीट वाइड है, वो fifty feet, thirty feet, maybe twenty feet तक है, तो उसमें हम ये जो वी एन नोज़ल है ये अमूमन सर्कुलर इसका पैटर्न होता है, स्प्रे पैटर्न। जो साइड स्ट्रिप्स नोज़ल होती हैं वो रेक्टेंगुलर पैटर्न में कवरेज करती हैं। लेट्स से सिक्स फीट विथ और साइड्स के ऊपर वो नाइन फीट कवर करती हैं, तो ये साइड स्ट्रिप्स नोज़ल कहलाती हैं। स्प्रे हेड्स की अमूमन जितनी भी नोज़ल्स आती हैं उनका रेडियस एडजस्टेबल होता है। जनरली जैसे कि वी एन नोज़ल इस्तेमाल होती है मार्केट में और उसके अंदर भी डिफरेंट रेडियस के अंदर नोज़ल आती है, ten feet, fifteen feet, eighteen feet, लेकिन जो वाइडली इस्तेमाल होती है वो वो नोज़ल है जिसका रेडियस हमें फिफ्टीन फिट तक एक्चुअल में मिलता है। लेकिन यही रेडियस उसके ऊपर एक स्क्रू होता है, अगर उसको टाइट किया जाए तो ये रिड्यूस किया जा सकता है एट फिट तक। तो ये हमें एक फ्लेक्सिबिलिटी मिल जाती है, इसी वजह से इंडस्ट्री में ये ज़्यादा इस्तेमाल होती है। इसके बाद जो हमारे पास दूसरी टाइप आती है पॉपअप स्प्रिंकलर्स की, वो है rotors. उसको हम इंशाल्लाह अगली आने वाली वीडियो में एक्सप्लोर करेंगे। So please do subscribe our channel ताकि हमारी आने वाली वीडियोस आप तक पहुंच सके। Thank you.